हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे MCQs, जिसका टॉपिक है CONTROL OF SCATTER RADIATION। तो आज हम इस टॉपिक से MCQs discuss करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको इसी तरह के वीडियोस हमेशा मिलती रहें। और इस वीडियो को एंड तक देखने के बाद अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिए और इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का video. Question number 1, which of the following factor influence the intensity of scatter radiation? Option A KVP, option B field size, option C patient thickness, option D all of the above. यहाँ क्वेश्चन में पूछा गया है कि इसमें से कौन सा factor intensity of scatter radiation को इन्फ्लुएंस करता है यानी कि प्रभावित करता है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option D all of the above. यहाँ पर जो तीनों फैक्टर दिए गए हैं KVP, field size और पेशेंट थिकनेस, ये तीनों फैक्टर ही इंटेंसिटी ऑफ स्कैटर रेडिएशन को इन्फ्लुएंस करते हैं यानी कि प्रभावित करते हैं। Question number 2, which of the following device cleans up the scatter radiation? Option A collimators, option B beam restricting device, option C grids, option D none of the above. यह क्वेश्चन में पूछे गया है कि इसमें से कौन सा जो ऑप्शन है वो स्कैटर रेडिएशन को कम करता है या फिर क्लीन अप करता है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी ग्रिड्स। ग्रिड का यूज़ किया जाता है स्कैटर रेडिएशन को क्लीन अप करने के लिए यानी कि कम करने के लिए। तो ये स्कैटर रेडिएशन को कम करने में हेल्प करता है। Question number 3, which of the following factor contribute to increase scatter radiation? Option A increase KVP, option B increase X-ray field size, option C increase patient thickness, option D all of the above. यह क्वेश्चन में पूछे गया है कि इसमें से कौन सा फैक्टर स्कैटर रेडिएशन को इंक्रीज करने में अपना कंट्रीब्यूशन देता है यानी कि इसमें से कौन सा फैक्टर स्कैटर रेडिएशन को बढ़ाता है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option D all of the above. यहाँ जो तीनों ऑप्शन दिए गए हैं ये तीनों ही स्कैटर रेडिएशन को इंक्रीज करते हैं यानी कि बढ़ाते हैं। Question number 4, which of the following device improves image contrast by removing scattered rays? Option A grid, option B TLD, option C air gap, option D none of the above. यह क्वेश्चन में पूछा गया है कि इस ऑप्शन में से कौन सा ऐसा डिवाइस है जो कि स्कैटर रेडिएशन को रिमूव करके इमेज का कॉन्ट्रास्ट को बढ़ा देता है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए ग्रिड। ग्रिड एक ऐसा डिवाइस है जो कि इमेज कॉन्ट्रास्ट को बढ़ा देता है by removing scattered radiation. Question number 5, contrast resolution is determined by option A scatter radiation, option B focal spot size, option C film base thickness, option D all of the above. यह क्वेश्चन में पूछे गया है कि कॉन्ट्रास्ट रेजोल्यूशन किसके द्वारा डिटरमाइन किया जाता है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है Option A scatter radiation. जो स्कैटर रेडिएशन है वो कॉन्ट्रास्ट रेजोल्यूशन को डिटरमाइन करता है। जितना ज़्यादा स्कैटर रेडिएशन होगा उतना कम कॉन्ट्रास्ट रेजोल्यूशन होगा। इसका मतलब है कि अगर स्कैटर रेडिएशन काफ़ी ज़्यादा होती है तो इमेज का जो कॉन्ट्रास्ट रेजोल्यूशन है वो काफ़ी कम हो जाता है और उसकी क्वालिटी लो हो जाती है। Question number 6, why lead is the material of choice in the manufacturing of grids? Option A high atomic number, option B high mass density, option C inexpensive, option D all of the above. ये क्वेश्चन में पूछे गया है कि ग्रिड की मैन्युफैक्चरिंग में लेड को क्यों पसंद किया जाता है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option D all of the above. Grid की मैन्युफैक्चरिंग में लेड को इसलिए पसंद किया जाता है क्योंकि इसका जो एटॉमिक नंबर होता है वो हाई होता है और उसकी मास डेंसिटी भी हाई होती है और ये इनएक्सपेंसिव होता है, यानी कि ये थोड़ा हमें सस्ता पड़ता है, तो इसलिए लेड को पसंद किया जाता है ग्रिड की मैन्युफैक्चरिंग के लिए। Question number 7, which of the following type of grid is used in mammography? Option A 4:1 to 5:1, option B 12:1 to 16:1, option C 8:1 only, option D 10:1 only. यह क्वेश्चन में पूछा गया है कि मैमोग्राफी में किस टाइप की ग्रिड का यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए 4:1 to 5:1। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। तो आपको ये याद रखना है कि मैमोग्राफी में लो रेशियो ग्रिड का यूज़ किया जाता है जो कि होती है 4:1 to 5:1 grid. Question number 8, which of the following technique is used to control scatter radiation other than grids? Option A compression, option B air gap technique, option C low KVP technique, option D all of the above. यह क्वेश्चन में पूछा गया है कि ग्रिड के अलावा इसमें से कौन सी टेक्निक का यूज़ करके स्कैटर रेडिएशन को कंट्रोल किया जाता है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option D all of the above. यहाँ पर जो तीनों टेक्निक दी गई हैं, कंप्रेशन, एयर गैप टेक्निक और लो केवीपी टेक्निक, इन तीनों का यूज़ किया जाता है स्कैटर रेडिएशन को कम करने के लिए। Question number 9, to reduce scatter radiation in mammography which of the following technique is used? Option A air gap technique, option B compression, option C cone, option D all of the above. यह क्वेश्चन में पूछा गया है कि मैमोग्राफी में स्कैटर रेडिएशन को कम करने के लिए इसमें से कौन सी टेक्निक का यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी कंप्रेशन। मैमोग्राफी में कंप्रेशन का यूज़ किया जाता है स्कैटर रेडिएशन को कम करने के लिए। Question number 10, which statement is true regarding the position of grid? Option A, grid is positioned between the patient and the image receptor. Option B, grid is positioned above the patient. Option C, grid is positioned below the image receptor. Option D, grid is used in post processing unit. दोस्तों यह क्वेश्चन में पूछा गया है कि इसमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है regarding the position of grid. यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है Option A, grid is position between the patient and the image receptor. X-ray imaging system में ग्रिड की जो पोजीशन होती है वो पेशेंट और इमेज रिसेप्टर के बीच में होती है, जो कि स्कैटर रेडिएशन को कंट्रोल करने में हेल्प करती है। Question number 11, what is the effect of KVP on scatter radiation level? Option A, increases with increased KVP, option B, increases with decreased KVP, option C, no impact of KVP, option D, increases with small X-ray field size. दोस्तों क्वेश्चन में पूछे गया है कि KVP का इफेक्ट क्या होता है स्कैटर रेडिएशन लेवल पर। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option A, increases with increased KVP। अगर हम KVP को बढ़ाते हैं तो स्कैटर रेडिएशन का लेवल भी बढ़ जाता है। Question number 12, scatter radiation makes the image less visible by option A, producing noise, option B, reducing image contrast, option C, reducing contrast resolution, option D, all of the above. दोस्तों क्वेश्चन में पूछे गया है कि जो स्कैटर रेडिएशन है वो इमेज को लेस विजिबल बना देती है, इनमें से कौन से ऑप्शन के द्वारा। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option D, all of the above. Scatter radiation image को लेस विजिबल बना देती है, यानी कि इसकी क्वालिटी को ख़राब कर देती है, और स्कैटर रेडिएशन इमेज कॉन्ट्रास्ट और कॉन्ट्रास्ट रेजोल्यूशन को काफ़ी कम कर देती है, और ये इमेज में नॉइस भी प्रोड्यूस करती है, जिसकी वजह से जो इमेज है हमारी वो लेस विजिबल हो जाती है, यानी कि इसकी जो क्वालिटी है वो काफ़ी लो हो जाती है। Question number 13, which of the following is beam restricting device? Option A, aperture diaphragm, option B, cones और cylinders, option C, collimators, option D, all of the above. यहाँ क्वेश्चन में पूछा गया है कि इसमें से कौन सा ऑप्शन बीम रेस्ट्रिक्टिंग डिवाइस है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option D, all of the above. यहाँ जो तीन ऑप्शन दिए गए हैं, यानी कि अपर्चर डायफ्राम, कोन्स और सिलेंडर्स और कॉलिमेटर्स, ये तीनों ही बीम रेस्ट्रिक्टिंग डिवाइस है, यानी कि बीम को रेस्ट्रिक्ट करते हैं, यानी कि इसको कंट्रोल करते हैं। Question number 14, spatial resolution is determined by option A, scatter radiation, option B, focal spot size, option C, patient thickness, option D, none of the above. यह क्वेश्चन में पूछा गया है कि स्पेशल रेजोल्यूशन किसके द्वारा डिटरमाइन किया जाता है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option B, focal spot size. जो फोकल स्पॉट साइज है वो स्पेशल रेजोल्यूशन को डिटरमाइन करता है। Question number 15, which of the following principal tools are used to control scatter radiation? Option A, TLD badges, option B, grids, option C, beam restricting devices, option D, both B and C. यह क्वेश्चन में पूछा गया है कि इसमें से जो ऑप्शन दिए गए इसमें से कौन सा प्रिंसिपल टूल है जो कि यूज किया जाता है स्कैटर रेडिएशन को कंट्रोल करने के लिए। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option D, both B and C. Grids और बीम रेस्ट्रिक्टिंग डिवाइस का यूज किया जाता है स्कैटर रेडिएशन को कंट्रोल करने के लिए।
Question number 16, what is the effect of X-ray field size on scatter radiation level? Option A increases with increased X-ray field size, option B increases with decreased X-ray field size, option C no impact of X-ray field size, option D increases with decreased kVp। यह क्वेश्चन में पूछे गया है कि एक्सरे फील्ड साइज का क्या इफेक्ट पड़ता है स्कैटर रेडिएशन लेवल पर। तो यहाँ इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option A increases with increase X-ray field size, यानी कि अगर हम एक्सरे फील्ड साइज को जितना बढ़ाएंगे उतना ज़्यादा स्कैटर रेडिएशन लेवल होगा। Question number 17, the added filtration of the collimator assembly is equivalent to option A 1 mm aluminium, option B 2 mm aluminium, option C 3 mm aluminium, option D 4 mm aluminium. यह क्वेश्चन में पूछे गया है कि कॉलीमीटर असेंबली का जो एडेड फिल्ट्रेशन होता है वो किसके इक्विवेलेंट होता है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option A 1 mm aluminium. Collimator assembly का जो एडेड फिल्ट्रेशन होता है वो 1 mm एल्यूमिनियम के इक्विवेलेंट होता है, यानी कि कॉलीमीटर असेंबली में जो फिल्ट्रेशन यूज होता है उसमें 1 mm एल्यूमिनियम का यूज किया जाता है। Question number 18, which of the following grid have higher contrast improvement factor? Option A 5:1, option B 8:1, option C 10:1, option D। यह क्वेश्चन में पूछे गया है कि इसमें से कौन सी ग्रिड का सबसे ज़्यादा कंट्रास्ट इंप्रूवमेंट फैक्टर होता है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी 16:1। जो 16:1 ग्रिड है उसका सबसे ज़्यादा कंट्रास्ट इंप्रूवमेंट फैक्टर होता है, यानी कि 16:1 रेशो वाली जो ग्रिड है वो सबसे ज़्यादा कंट्रास्ट को इम्प्रूव करती है इमेज में और सबसे ज़्यादा स्कैटर रेडिएशन को रिमूव करने में हेल्प करती है। जितना ज़्यादा रेशो की ग्रिड होगी उतना ज़्यादा कंट्रास्ट इंप्रूवमेंट फैक्टर होगा। Question number 19, which of the following grid is used for general purpose X-ray imaging system? Option A 5:1 to 10:1, option B 8:1 to 10:1, option C 10:1 to 16:1, option D only 16:1। यह क्वेश्चन में पूछे गया है कि एक्सरे इमेजिंग सिस्टम में जनरल पर्पज़ के लिए कौन सी ग्रिड का यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option B 8:1 to 10:1। General purpose के लिए 8:1 टू 10:1 तक ग्रिड का यूज़ किया जाता है, जबकि हाई केवीपी रेडियोग्राफी के लिए 12:1 टू 16:1 तक की ग्रिड का यूज़ किया जाता है। Question number 20, which of the following is disadvantage of air gap technique? Option A image blurring, option B low contrast, option C image magnification, option D none of the above. यह क्वेश्चन में पूछा गया है कि इसमें से कौन सा एयर गैप टेक्निक का डिसएडवांटेज है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option C image magnification. Air gap technique का यूज़ किया जाता है स्कैटर रेडिएशन को कंट्रोल करने के लिए और इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है इमेज का मैग्निफिकेशन, यानी कि इसमें इमेज मैग्नीफाई हो जाती है, जो कि इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है।
Question number 21, what is contrast resolution? Option A, ability to distinguish soft tissues. Option B, ability to distinguish two closely placed objects. Option C, ability to see every pixels of the image clearly. Option D, all of the above. यह क्वेश्चन में पूछा गया है कि कंट्रास्ट रेजोल्यूशन क्या है। यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option A, ability to distinguish soft tissues. अगर हम किसी एक्सरे इमेज में शेड्स ऑफ ग्रे को यानी कि सॉफ्ट टिश्यूज को अच्छे से देख पा रहे हैं क्लियरली, तो उस एबिलिटी को कंट्रास्ट रेजोल्यूशन बोला जाएगा। Question number 22, what is the effect of patient thickness on scatter radiation level? Option A, increases with decreased patient thickness. Option B, increased with increased patient thickness. Option C, patient thickness is irrelevant to scatter radiation. Option D, none of the above. ये क्वेश्चन में पूछा गया है कि पेशेंट की थिकनेस का क्या इफेक्ट पड़ता है स्कैटर रेडिएशन लेवल पर। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option B, increase with increased patient thickness, यानी कि जितनी ज़्यादा पेशेंट की थिकनेस होगी उतनी ज़्यादा स्कैटर रेडिएशन होगी। Question number 23, how does the compression device improve spatial and contrast resolution? Option A, by bringing the object closer to the image receptor. Option B, by reducing patient thickness. Option C, by improving quality of radiation. Option D, both A and B. यह क्वेश्चन में पूछा गया है कि कंप्रेशन डिवाइस किस तरह से स्पेशल और कंट्रास्ट रेजोल्यूशन को इम्प्रूव करता है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option D, both A and B. Compression device patient की थिकनेस को कम कर देता है और पेशेंट की बॉडी को यानी कि ऑब्जेक्ट को इमेज रिसेप्टर के क्लोज ले आता है, जिससे कि जो स्पेशल रेजोल्यूशन है और जो कंट्रास्ट रेजोल्यूशन है वो हमारा इंप्रूव हो जाता है। Question number 24, what is the advantage of using aluminium over plastic fibre as interspace material in grids? Option A, less visible grid lines on the radiograph. Option B, aluminium is non hygroscopic. Option C, easy to manufacture. Option D, all of the above. दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा गया है कि ग्रिड के मैन्युफैक्चरिंग में जो इंटरस्पेस मटेरियल होता है उसमें एल्यूमिनियम का यूज़ क्यों किया जाता है और उसका क्या बेनिफिट होता है ओवर प्लास्टिक फाइबर। यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option D, all of the above. Grid के इंटरस्पेस मटेरियल को बनाने के लिए एल्यूमिनियम का यूज़ किया जाता है क्योंकि ये काफ़ी बेस्ट होता है ओवर प्लास्टिक फाइबर। क्योंकि जब हम एल्यूमिनियम का यूज़ करते हैं तो उसकी जो ग्रिड लाइंस हैं वो रेडियोग्राफ पर कम दिखती हैं और ये नॉन हाइग्रोस्कोपिक होता है, यानी कि जो ये एटमॉस्फेयर से मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करने की इसकी जो एबिलिटी होती है वो काफ़ी कम होती है और ये इजी टू मैन्युफैक्चर है, यानी कि इसको बनाना काफ़ी आसान है। तो इन तीनों एडवांटेज की वजह से एल्यूमिनियम का यूज़ किया जाता है इंटरस्पेस मटेरियल को बनाने के लिए। Question number 25, which of the following grid ratio are satisfactory with tube potential below 90 kVp? Option A, up to 8:1, option B, above 8:1, option C, up to 16:1, option D, any grid can be used. यह क्वेश्चन में पूछा गया है कि 90 kVp से कम ट्यूब पोटेंशियल के लिए इसमें से कौन सा ग्रिड रेशियो सेटिस्फैक्ट्री होता है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है Option A up to 8:1 grid. जब हम 90 kVp से कम ट्यूब पोटेंशियल यूज़ करते हैं तो उसके लिए 8:1 और इससे नीचे की जो ग्रिड रेशियो होते हैं वो सेटिस्फैक्ट्री होते हैं यूज़ के लिए। दूसरी तरफ अगर 90 kVp से ज़्यादा ट्यूब पोटेंशियल का यूज़ किया जाता है तो उसके लिए 8:1 से ऊपर की ग्रिड का यूज़ किया जाता है।
तो गाइज़ आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।